हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर अनुकूल कुमार। तो आज के इस लेक्चर में नॉर्थ डायरेक्शन को डिटेल में जानेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है जिसमें हम लोगों ने डिस्कशन किया था कितने डायरेक्शंस होती हैं और उसका पर्पस क्या है, नॉर्थ ईस्ट क्यों कॉल करते हैं, ईस्ट नॉर्थ क्यों नहीं कॉल करते, तो नहीं देखिए, ऊपर आई बटन हाईलाइट हो रहा है, पहले उस वीडियो को जाकर देखिए, फिर इस वीडियो पर आते हैं। अब यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दो ताकि मैं जो लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट है वो आपको मिलते रहें। तो बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं बता दूं जो नॉर्थ डायरेक्शन है, इनके जो ऑनर है कुबेर देवता हैं, जो बहुत रिचेस्ट पर्सन है, पर्सन है बेसिकली रिचेस्ट देव हैं पूरे ब्रह्मांड के। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो नॉर्थ डायरेक्शन माना जाता है वेल्थ के लिए, प्रॉस्पेरिटी, स्टेबिलिटी एंड सिक्योरिटी के लिए। वेल्थ का मतलब क्या हुआ, तो देखो जो भी आप मनी से रिलेटेड काम करते हो, प्रॉपर्टी या फिर कुछ भी जो भी आप ओन करते हो जो आपका है, वो यहाँ पर माना जाता है वेल्थ। प्रॉस्पेरिटी मतलब कि जो भी आपका सक्सेस रेट होता है वो नॉर्थ डायरेक्शन में बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। स्टेबिलिटी को लेकर हमारा जो आपका लाइफ स्टाइल चल रहा होता है उसमें स्टेबिलिटी मेंटेन रखने के लिए और सिक्योरिटी है ना, ये भी नॉर्थ डायरेक्शन में बहुत ज्यादा होता है। यहाँ पर north is an auspicious direction for any kind of business. जैसा कि मैंने आपको बताया कुबेर देव जी की यहाँ पर असीम कृपा बनी रहती है। सो ये किसी भी बिजनेस को अगर आप स्टार्ट कर रहे हो या फिर अगर आपका कोई भी बिजनेस है, आप उसको ऐसा शिफ्ट कर सकते हो नॉर्थ डायरेक्शन के अंदर। आप यहाँ पर देखोगे जो आपकी प्रोस्पेरिटी है, मतलब जो सक्सेस रेट है, और ज्यादा आपको बढ़ता हुआ दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर मैं वास्तु पुरुष के रिगार्ड्स कुछ पॉइंट्स आपको क्लेरिफाई करवाऊं तो देखिए बेसिकली कुछ फाइव एलिमेंट्स होते हैं। तो जो हमारा नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन होता है ना, वो हमारा वाटर एलिमेंट माना जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा नॉर्थ डायरेक्शन है जस्ट नियर टू वाटर है, तो यहाँ पर अगर आप नॉर्थ डायरेक्शन के अंदर कोई भी अंडरग्राउंड वाटर टैंक बना रहे हो या फिर कोई भी बोरिंग करवा रहे हो, तो आपको पैसे की कमी कभी भी फील नहीं होती है। एक पॉइंट मैं यहाँ पर आ, करूंगा जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको इस एरिया के अंदर किसी भी तरीके का कोई भी कर्टेन्स या फिर कोई भी रेड कलर का या फिर येलो कलर का कुछ भी यूज नहीं करना है। नॉर्थ डायरेक्शन में ज्यादा से ज्यादा इसको अवॉइड करना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है रीजन इसका, तो आप देख सकते हो ये एरिया वाटर का है, represent blue colour, right. So यहाँ पर इसलिए आपको यहाँ पर किचन भी अवॉइड करना होता है क्योंकि ये फायर का एरिया बिल्कुल नहीं माना जाता है। आप चाहे कहीं पर भी सर्च कर लो, मैं बहुत रिसर्च करने के बाद वीडियोस बनाता हूं, तो यार इसी बात पे वीडियो को लाइक करो, कोई भी डाउट रहता है कमेंट जरूर करो, बढ़िया लग रहा है तो भी कमेंट कर सकते हो। इन बिटवीन यहाँ पर आप बेडरूम बना सकते हो, लेकिन जो बेस्ट बेडरूम होता है वो चिल्ड्रंस के लिए माना जाता है, ठीक है। बाकी सोने के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि ये कुबेर का एरिया है, तो कुछ भी करोगे वो काफी एट्रीब्यूट जो इसका ये है कि पॉजिटिव रहता है, ठीक है। स्टडी टेबल आप लगा सकते हो, स्टडी के लिए बहुत अच्छा एरिया है ये। किचन जैसा कि मैंने आपको बताया अवॉइड करना, टॉयलेट को भी अवॉइड करना। आप यहाँ पर इन पुरुष को देख रहे हो जो वास्तु पुरुष है, यहाँ पर इनका जो हेड है वो इस डायरेक्शन के अंदर है। सो आप कोई भी डिस्पोज करने का काम, जैसे टॉयलेट अगर आप इस नॉर्थ एरिया में बनाते हो तो वो नहीं बनाना, क्योंकि यहाँ पर कोई भी डिस्पोज का काम हमें नहीं करना है। और ये बहुत ज्यादा ये इग्नोर करने वाला पॉइंट है, आपको ऐसा नहीं बनाना है तो नहीं बनाना है, टॉयलेट तो कोशिश भी मत करना। हाँ, आप बाथरूम डाल सकते हो लेकिन टॉयलेट बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर अगर आपका टॉयलेट है तो इसका ट्रीटमेंट भी है। ट्रीटमेंट क्या है यहाँ पर, रेमेडीज क्या है यहाँ पर इसके। सो आप यहाँ पर उस पाइप को नॉर्थ, ये नॉर्थ वेस्ट में शिफ्ट कर सकते हो और उसके अलावा जो उस वॉल है उसको ब्लैक कलर से पेंट कर सकते हो अगर आपके नॉर्थ एरिया में टॉयलेट आ रहा है। आप वॉशिंग मशीन को भी अवॉइड करना। हाँ, आप टीवी यहाँ पर यूज कर सकते हो। टीवी क्यों यूज कर सकते हो? जैसे अगर कोई भी आप स्टॉक मार्केटिंग या कुछ भी पर्पस आपका लर्निंग है, अर्निंग के है, तो आपका ये डायरेक्शन मैंने बताया स्टार्टिंग में कुबेर डायरेक्शन है, तो यहाँ पर आप इसको रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये डायरेक्शन एक हेड डायरेक्शन है, इसलिए यहाँ पर मंदिर आप इजीली रख सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। अब यहाँ पर एक और मैं पॉइंट बताऊं, अगर आप जॉबलेस हैं, ठीक है, और आप कोई भी कोर्स करके बैठे हो, ठीक है, सो यहाँ पर जो आपके सर्टिफिकेट है ना, ये एक प्लस पॉइंट आपको बता रहा हूं मैं, तो आपके जो सर्टिफिकेट्स है आप उसको नॉर्थ डायरेक्शन में रख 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 सकते हो, बिकॉज आपको जॉब मिलने के जो चांसेस है ना वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। आप इस एरिया के अंदर मनी प्लांट को रखिए, जो आपका लॉकर है वो भी यहाँ पर आप रख सकते हैं, क्योंकि ये जो एरिया है यहाँ पर हमारा कुबेर का एरिया है और जो वलाट होते हैं, वलाट देव, वो कुबेर देव के गेट कीपर है ना, केयर टेकर है, गेट कीपर नहीं केयर टेकर है जो यहाँ पर वलाट देव है। सो यस, यहाँ पर इसलिए सिक्योरिटी को भी यहाँ पर हम लोग इस तरीके से नजर में रख सकते हैं। अगर आप ऐसा सोचो कि यार नॉर्थ में सब लोग रखने लगे तो चोरों के लिए तो आसान हो जाएगा। सो बेसिकली आप अगर ऐसा नहीं करना चाहते तो क्या कर सकते हैं इसका ऑल्टरनेट, आप एक छोटा सा पिगी बैंक रख सकते हो जो नॉर्थ डायरेक्शन में रखें, जिससे क्या होगा कि जो आपका कुछ अमाउंट बस उसमें डालकर रख दो, उससे बहुत पॉजिटिव वाइब्स आएंगी, है ना, और आपका बिजनेस बहुत ज्यादा ग्रोथ करेगा, ठीक है। सो ये एक पॉइंट था जो आपको मेरे को बताना था। अभी यहाँ पर हम डायरेक्टली पॉइंट करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, the north direction is good for. So यहाँ पर एक काफी लंबी चौड़ी आपको लिस्ट दिख रही है। बालकनी आप रख सकते हो, बाथरूम मैंने बताया, टॉयलेट बिल्कुल अवॉइड करना, चिल्ड्रन रूम अगर आप बना रहे हो तो बहुत अच्छा है, एंट्रेंस आप रख सकते हो घर का, गार्डनिंग कर सकते हो, लॉन्ड्री आप कर सकते हो यहाँ पर, लिविंग रूम, फैमिली रूम आप रख सकते हैं, ऑफिस हो गया, पूजा रूम मैंने बताया था मेडिटेशन के लिए भी बेस्ट होता है, क्योंकि आपने देखा था ना जो वो पुरुष थे वास्तु पुरुष में हेड इस, इस तरफ में आ रहा था, राइट। तो यहाँ पर इसलिए भी करते हैं। सेप्टिक टैंक आपको यहाँ पर रख सकते हैं, स्टेयरकेस रख सकते हैं, स्टोरेज, यस स्टोर रूम आप बना सकते हो। यहाँ पर आप टर्सरी भी बना सकते हो, मैंने बताया, जहां पर आप पैसे वगैरह सारे रख सकते हो, लॉकर काइंड ऑफ, ठीक है, और वरामडा भी रख सकते हैं। सो ये था यहाँ पर डिटेल कुछ नॉर्थ डायरेक्शन को लेकर। कोई भी आपको ऐसा दिक्कत है, कमेंट है, आप नीचे से कमेंट कर सकते हो, उसका आंसर आपको जल्दी मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना काफी, नेक्स्ट डायरेक्शन हम लोग कवर करेंगे नॉर्थ ईस्ट को, ठीक है। सो यहाँ पर चलते हैं। Thank you for watching this video. कोई भी डाउट रहता है कमेंट जरूर करना, वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना। Thank you for watching this video, good bye.